नमस्कार हिमाचल अभीअभी.com से मैं दिव्या पेश है आज की मुख्य समाचार हिमाचल में गर्भवती महिला सहीद अभी तक 11 लोग कोरोना पॉजिटिव आकड़ा पहुचा 1330 हिमाचल में आशा वर्कर्स को निशुलक स्मार्टफोन 500 रुपे अतरीक्त प्रोच साहन राशी हिमाचल में नहीं थमेंगे 108 और 102 एंबुलेंस के पहिये सरकार से मिला अश्वासन हिमाचल कॉंग्रेस में मचे बावाल के बीच अनुशासन समिती की बुलाली गई बैठक तूतू पानी में खुलेगा ग्रेडिंग और टैकिंग सेंटर बागवानों को घर द्वार पर मिलेगी सुविथा मेंगाईवा बिगडी स्वास्ति सेवाओं को लेकर युवा कॉंग्रेस उग्र पाटा साहिब में प्रदेश अध्यक्ष की अगुवाई में किया प्रदर्शन चौपाल के पुल बाहल में खाई में गिरी कार एक की मौके पर गई जान उना में तेरा वर्षी बालक की करंट लगने से मौत सुजानपुर में युवक्नी किया सुसाइट ग्राम पंचायत पशुपालन सहायकों के पद भरने की काउंसलिंग साथ अगस्त को हिमाचल प्रदेश करंचारी चेहनायोग ने बदला चार शेणियों की छटनी परिक्षा का शेड्यूल अब समा चार विस्तार से हिमाचल में भुधवार को अभी तक कोरोना के ग्यारा मामले सामने आये हैं बिलासपुर में साथ चंबा में दो कुल्लू सिर्मौर में एक-एक मामला आया है बिहार से लोटे बिलासपुर में संक्रमित पाए गए साथ लोग बंदला हाइड्रो इंजिनीरिंग कॉलिज में होम कॉरंटाइन थे चमबा से दो लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं नाहन में 23 साल की गर्बवती महिला कोरोना पॉजिटिव पाए गई है महिला को तिरलोग पूर कोविट केर सेंटर शिफ्ट किया जा रहा है संक्रमित महिला के प्रात्मिक संपर्गों के बारे में पता लगाया जा रहा है महिला के कोरोना संक्रमित मिलने के बाद स्वास्ते विभाग अलर्ट हो गया है महिला गुविंदगर मोहला की रहने वाली है BMO मौनिशा अगरवाल नेम पुष्टी की है कुल्लू जिला में 31 वर्षी वेक्ती कोरोना पॉजिटिव पाया गया है इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या 1323 हो गई है और 11 लोग आज ठीक हुए हैं अभी तक 350 केस एक्टिव हैं CMJ Raham ठाकों ने प्रदेश की आशाकारे करतां को निशुल्ग स्मार्ट फोन विद्रित किये ताकि वे अपने कर्टवियों का निर्वेहन प्रभावी और कुशल पूरवक कर सके CM ने वीडियो कॉन्फेंसिंग के माध्यम से प्रदेश की आशाकार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि इस सुविधा की उपलब्धता से आशाकार्यकर्ता अपना काम बहतर तरीकी से कर सकेंगी इन स्मार्ट्स फोन से आशाकार्यकर्ता DCD हिमारोग ये टीबी मुक्त हिमाचल एप RCH पोर्टल आधी अप्लिकेशन का प्रयोग कर सकेंगी प्रदेश में लगवख 7,842 आशाकार्यकर्ता अपनी सिवाईं दे रहे हैं जिन में से ग्रामिंक शेत्रों में 7,809 और शेहरी क्शेत्रों में 33 कार्यकर्ता शामिल है जैराम ने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान आशाकार्यकर्ता ने जमेनी स्तर पर सबसे महत्वपून भूमिका निभाई है जिन्नों ने इस कोरोना महामारी के समय में बाहरी राज्यों से आई लोगों को होम कॉरंटाइन के नेमों का सक्ती से पालन करने के लिए प्रेरीत करना सुनिश्चित किया है हिमाचल में 108 और 102 एंबुलेंस सेवा के पहिये नहीं थमेंगे जीवी के कमपनी सरकार के आश्वासन के बाद एंबुलेंस सेवा संचालन के लिए तयार हो गई है कमपनी ने 108 के करमचारियों को 31 जलाई तक अपनी सेवाएं जारी रखने के आदेश दिये हैं मंगलवार देर शाम तक सीम जैराम से लेकर अतिरेक्त मुख्य सचिव स्वास्त इस मामले को सुलजाने का प्रयास कर रहे थे हालांकि प्रदेश में एंबुलेंस सेवा के स्थाई रूप से जारी रहने पर अब भी संस्पेंस बना हुआ है सरकार के तरफ से इस मसले पर अब तक कोई अधिकारिक प्रतिक्रिया जारी नहीं हुई है मगर इतना पताया जा रहा है कि सरकार ने 108 सेवा को लेकर कमपनी पर भी ये कहकर दबाव बनाया कि वैश्विक महामारी में अचानक ही इस सेवा को बंद नहीं किया जा सकता वहीं कमपनी के अधिकारियों का तर्क है कि सरकार ने तमाम लंबित मसलों को जल्द से जल्द सुल्चवाने का आश्वासन दिया है इसमें बिलों का भुकतान भी शामिल है कि वाचर में कॉंग्रेस के बीच मचे बवाल को लेकर प्रदेश कॉंग्रेस अनुशासन समीती की बैठक 22 जुलाई को दोपहर 12 बजे पार्टी मुख्याले राजीव भवन में बुलाली गई है समीती की अध्यक्ष डॉक्टर धनिराम शांडल की अध्यक्षता में होने वाली इस बैठक में पार्टी से जुड़ी अनुशासन हीनता के सभी मसलों पर चर्चा कर पार्टी आलाकमान को विस्तरती रिपोर्ट भेची जाएगी ये बैठक उस वक्त होने जा रही है जब प्रदेश कॉंग्रेस में उठा पटक चल रही है पार्टी के दो मरतबा प्रदेशा ध्यक्ष रह चुके ठाकुर कॉल सिंग का मसला बंडी से तालुक रखने वाले नेताओं के स्तीफे वपत्र लीग जैसे मामले सामने खड़े ह हैं ऐसे में अनुशासन समिती की बैठक का महत्व अपने आप ही बढ़ जाता है प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के पुनर गठन के बाद अनुशासन समिती की ये पहली बैठक हो रही है प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के पास जितनी भी अनुशासन हीमता की शिकायते आई है उनकी सुनवाई होगी शिमला के तूतू पाने में ग्रेडिंग और पैकिंग के इंदर स्थापित किया जा रहा है जिस सिख्षेतर के बागवानों को नवीनतम ग्रेडिंग और पैकिंग की सुविधा उनके घर द्वार पर मिलेगी राजसरकार ने सेप की ढुलाई तताई से मंडी तक पहुँचाने के लिए व्यापक प्रबंध किये है राजसरकार ने ना केवल नेपाल परंतु अन्य जिलो जैसे सिर्मोर चमबा मंडी से भी श्रमिकों को लाने के समचित प्रबंध किये है सरकार ने नावरक्षेतर के कशैनी गाउं के बाशिंदों को 2.4 करोड रुपे की त्वरित सहायत आराशी प्रदान की है जिनके घर कुछ महीने पहले आगजनी के कारण पूरी तरह से जल गई थे सीम ने आज वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से शिमला जिला के जुबल कोट खाई विधान सबक शेतर के टिककर शेतर में 73 करोड रुपे की विभिन विकासात्मक परियोजनाओं के उधगाटन और शिला नयास किये जैराम ठाकों ने 20.33 लाख रुपे की लागत से निर्मित निर्गी से कशैनी जलापूर्ती योजना लोगों को समर्पित की अन्य समाचार ब्रेक के बाद श्रीबालाजी मल्टी स्पेशालिटी होस्पिटल कांग्रा जहां आपको एक ही चत के नीचे मिले बहतरीन चिकित सा सुविधाएं कार्डियोलोजी लेप्रोसकोपिक जनल सरजरी यूरो सरजरी ऑर्थोपेडिक्स पीडिया ट्रिक्स रेडियो डाइगनोसिस यूरोलोजी गेस्टौ एंट्रोजी ओफथेलमोलोजी पैथोलोजी मेडिसिन अनस्थीसिया और डेंटल जैसी अत्याधुनिक और बहतरीन चि इजी स्वास्ति सेवा प्रदाताओं में से एक शिबालाजी मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल कांग्रा राश्टी स्वास्ति भीमा योजना के साथ सूचिबध शिबालाजी मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल कांग्रा वीपील परिवारों के लिए अस्पताल में कैश प्रदेश अध्यक्ष मनीश ठाकुर की अगवाई में सरकार की नीटियों के खिलाफ प्रतिकात्मक प्रदर्शन किया इस दोरान के इंद्रव प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की गई युवा कॉंग्रेस की नेताओं वा कारे करताओं ने स्डियम बाउंटा की मार्फत राजिपाल को एक ग्यापन भी भेजा अले ही जनता आर्थिक तंगी से जूच रही है उस पर पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दाम जिससे महगाई भी बढ़ गई है उन्होंने कहा कि हिमाचल सरकार की गलत नीतियों के चलते 108 और 102 एंबुलेंस से वाएं खसता हाल हो चुकी है राजधानी शिमला की उपमंडल चौपाल में आज दो पहर एक दर्दनाक सडख हाथसा हुआ है जिसमें एक वेक्ति की मौत हो गई है हाथसा उपमंडल चौपाल की पुलबाहल में हुआ पताया जा रहा है पुलबाहल से देवटी की और जा रहे है एक कार अचानक रिवाड कैंची के पास अन्यंतरित होकर खाई में लुडग गई इस हाथसे में कार सवार मान सिंग जाल्टा पुत्र धनी राम जाल्टा गाउं बासाधार की घटना स्थल पर ही मौत हो गई कार मान सिंग की थी और वे खुद कार को चला रहा था कार के खाई में गिरते ही स्थाने लोग मौके पर पहुंचे और पुलिस को भी सूचित किया मौके पर पहुँची पुलिस चौकी पुलबाहल की पुलिस टीम ने खटना स्थल पर पहुँचकर शव को कबजे में ले लिया है पुलिस हादसे के कारणों की जांच कर रही है इमाचल प्रदेश के उना जिला में एक 13 वर्षी बालक की करंट लगने से मौत हो गई वहीं हमेरपुर जिला में 21 वर्षी युवक ने फंदा लगा कर जान दे दी जिला उना के पुलिस थाना हरोली के तहट बदसाली में 13 वर्षी युवक को घास काटने की मशीन से विजली का करंट लग गया जिससे बालक की मौत हो गई मृतक बालक की पहचान अरुन कुमार पुत्र राजेश कुमार निवासी बदसाली के रूप में हुई है पुलिस ने शफ को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए शेतरी अस्पता लोना भेज दिया और मामला दर्च कर आगामी जांच शुरू करती है इसी तरह से जिला हमीरपूर के उपमंडल सुजानपूर में 21 वर्षी युवक ने फंदा लगा कर आत्म हत्या कर ली आजसा मंगलवार देर शाम को सुजानपूर के तहत पुरली गाउं में पेश आया युवक ने डिगरी कॉलेज सुजानपूर से पिछले वर्षी बीएसी की पढ़ाई पूरी की है और प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर रहा था युवक ने आत्म हत्या क्यूंकि अभी तक इस बात का खुलासा नहीं हो पाया है और ना ही घर और शव के आसपास कोई सुसाइड नोट मिला है हिमाचल प्रदेश के पशुपालन विभाग में ग्राम पंचायत पशुपालन सहाइकों के पद भरने के लिए काउंसलिंग साथ अगस्त को होगी पशुपालन विभाग में पशुपालन साहाइकों के 21-21 पदों पर भड़ती की जानी है जिसके लिए विभाग की तरफ से नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है ये 120 पद मुख्यमंदरी पशुधन यूजना के तहर पशुपालन साहाइकों के है विभाग द्वारा जारी अधी सूचना के अनुसार इन पदों के लिए 10 अगस्त को पातरों मिद्वारों की कांसलिंग की जाएगी इसमें उनुमी द्वारों का चैन होगा जिनोंने साल 2018 तक बारिवी के बाद दो वर्षी ये पशु औश अधी जनक प्रशिक्षन प्राप्त किया हो चैने थोने के बाद पशु सहाएक शिक्षकों को 7000 रुपे प्रती महा सैलरी के तौर पर दिये जाएंगे माजुल प्रदेश करमचारी चैन आयोग ने चार शेणियों के छटनी परिक्षा के शेडियूल में बदलाव किया है ये परिक्षा नौ से सोला अगस्त की बेश निर्धारित की गई थी टीजेटी आर्ट्स की परिक्षा सोला अगस्त की बजाए नौ अगस्त को सुभस्त के सत्र में निर्धारित हुई है इसके अलावा स्टाफ नर्स की छटनी परिक्षा भी नौ अगस्त को संध्या कालिन सत्र में आयोजित होगी आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कुमार ने बताया कि अब TGT Non Medical की छटनी परीक्षा 9 अगस्त की बजाए 16 अगस्त को आयोजित की जाएगी इसी तरह TGT Medical की परीक्षा भी 16 अगस्त को संध्या कालिन सत्र में होगी इसी की साथ आज की समाचारी हैं समाप्त होते हैं धनिवाद